UAE women versus Hong Kong women. Wicket keeping section में एस शहजाद ओपनिंग करने वाले हैं। सिलेक्शन सिर्फ 20% का लास्ट मैच के परफॉर्मेंस को देख के। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में चलेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, सी मुगल इनके कैप्टन है, किनके? यूएई वुमेन टीम के। बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देंगे। जनता लास्ट मैच का परफॉर्मेंस को देख के इनको छोड़ रहे हैं। दोस्तों ऐसे ही कुछ ट्रम्प प्लेयर्स के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। हर एक प्लेयर का रीसेंट फॉर्म देखेंगे, प्लेइंग 11 में कुछ चेंजेस क्या हो सकते हैं वो भी हम देखेंगे। तो वीडियो में बस आपको आखिर तक बने रहना है दोस्त। वहीं दोस्त अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। दोस्तों यहाँ पे एक एरो वाला बटन आपको दिखेगा, वहाँ पे जाएंगे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। कोशिश कीजिएगा इन ओरिजिनल लिंक्स पे क्लिक करके डायरेक्टली हमारे एकमात्र Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल पे जुड़ जाए, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट ना टॉस के बाद वहीं पे आता है। एंड उसी के साथ साथ आईपीएल मैचेस के फाइनल अपडेट्स टॉस के बाद with audio and team combinations, grand league के पिक्स हम वहीं पे बताते हैं। प्लस जो काउंटी के मैचेस चल रहे हैं, बाकी डोमेस्टिक मैचेस चल रहे हैं, उसके भी वीडियोस इसी यूट्यूब चैनल पे आपको मिलेंगे। तो सब्सक्राइब करने से आपका ही फायदा है और Telegram पे हर एक मैच का फाइनल टीम कॉम्बिनेशन प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले बात कर लेते हैं यूएई वुमेन टीम के बारे में। बैटिंग सेक्शन में एशा ओझा आपको दिखेंगे, right hand batter and right arm off break bowler. 34 का एवरेज रखते हैं अपने टोटल टी ट्वेंटी कैरियर में। रीसेंट फॉर्म देखेंगे बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, ओपनिंग करते हैं और पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं। ये जो 3 विकेट 2 विकेट निकाले हैं ना, ये 2 से 3 ओवर बॉलिंग करके ही निकाले हैं, 4 ओवर बहुत ही ज़्यादा कम डालते हैं। नीचे आएंगे तीर्था सतीश, शायद ये विकेट कीपर ना करें, बाकी ये बैटिंग से नंबर 3 पे आई थी लास्ट मैच में। 9 इनिंग में 250 रन 41 का एवरेज रखती हैं और रिसेंट फॉर्म भी देखेंगे तो 40s में एंड 30s में 60s में रन्स किए हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। लावण्या केनी लास्ट मैच में ये नहीं खेली थी, अगर इस मैच में खेलती हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एसेट आपके टीम का साबित हो सकती हैं, क्योंकि गुच्छे में विकेट निकालती हैं और डेथ ओवर्स में डालती हैं। अगर खेलती हैं ज़रूर से आपको ट्राई करना है और पूरे सीरीज़ में 1 से 2 मैच में इनको मौका तो ज़रूर मिलेगा, चाहे इस मैच में मिले या फिर इसके बाद वाले मैच में, इंपॉर्टेंट ये तब भी होंगी। Priyanjali Jain wicket keeping section में शायद यही विकेट कीपिंग करने वाली हैं, या फिर तीर्था सतीश करेंगी या फिर प्रियंजलि जैन। ज़्यादा चांस प्रियंजलि जैन का ही है अगर दोनों एक साथ खेलती हैं तो, और लास्ट मैच में दोनों ही एक साथ खेली थी।
अच्छा, बॉलिंग सेक्शन में आ जाते हैं। वी महेश आपको दिखेंगे, लेग ब्रेक बॉलर। यहाँ पे 9 इनिंग में 6 विकेट निकाले हैं, उतना कंसिस्टेंट नहीं है। यहाँ पे 1 विकेट, 2 विकेट, 1 विकेट, ऐसा कुछ इनका रीसेंट फॉर्म रहा है। Suraksha Kote right arm off break, 6 match में 7 विकेट निकाली हैं, 2 विकेट, 1 विकेट, 3 विकेट, 1 विकेट, ठीक ठाक कंसिस्टेंसी है। आप ग्रैंड लीग में ज़रूर से ट्राई कर सकती हैं। लास्ट मैच में इनको खिलाया गया था बट ये विकेट नहीं निकाल पाई, 3 ओवर डाली थी, इसीलिए इंपॉर्टेंट बन जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे महिका गौड़ उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए बात हम नहीं करेंगे। समायरा धरनीधर का, अब देखिए ये 7 इनिंग में 7 विकेट निकाल चुकी हैं, ठीक है, मतलब कंसिस्टेंसी है और गुच्छे में विकेट भी निकालती हैं। बॉलिंग फर्स्ट करते हुए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी। लास्ट मैच में 2 विकेट निकालती हुई आ रही हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए trump player number 2 Subha Venkatraman, right arm medium, death overs में डालती हैं। लास्ट मैच में इनको नहीं खिलाया गया था। एल केनी के तरह ही अगर इस मैच में इनको मौका मिलता है, जैसे कि एल केनी लास्ट मैच में नहीं खेली थी, ट्रम्प प्लेयर नंबर 1 थे हमारे। अब यहाँ पे सुभा वेंकटरामन है जो कि हमारे ट्रम्प प्लेयर नंबर 2 है। 15 इनिंग में 20 विकेट, रीसेंट फॉर्म भी इनका देख सकते हैं, गुच्छे में विकेट निकाली हैं, डेथ ओवर्स में डालती हैं, एटलीस्ट 1 से 2 विकेट तो आप इनसे एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। इंदुजा नंदा कुमार उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट आर्म मीडियम फास्ट है, अपने कोटे का फुल ओवर्स ज़्यादा नहीं डालती हैं। रिनीथा रजीत ये भी उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, 2 इनिंग में सिर्फ 1 विकेट है। सिया गोखेले 4 इनिंग में 1 विकेट, ये तो और भी ज़्यादा कम इंपॉर्टेंट है। Khushi Sharma death over specialist plus middle overs में भी डालती हैं, बहुत ही ज़्यादा important bowler and strike bowler आप कह सकती हैं। 7 इनिंग में 16 विकेट, 3 विकेट, 5 विकेट, 2 विकेट, 4 विकेट, 2 विकेट, सिर्फ एक ही मैच जो खेली है एंड विकेटलेस गई हैं ये वाला, ठीक है। और लास्ट वाला मैच क्योंकि सिर्फ एक ही ओवर इनको करवाया गया था, जो पहला वाला मैच हो चुका है ना, जो कि कल हुआ था, सिर्फ एक ही ओवर करवाया गया था। हो सकता है इनको इस मैच में 3 से 4 ओवर मिले, अगर ऐसा होता है तो आप इनसे 2 से 3 विकेट आराम से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ग्रैंड लीग के सीवीसी आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा खुशी शर्मा को। अच्छा, बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। देखिए छाया मुगल आपको दिख जाएंगे जो कि टीम के कैप्टन है, right hand batter, right arm medium. Last match में ठीक ठाक परफॉर्मेंस किए थे, उतना भी कुछ खास नहीं क्योंकि इनको विकेट नहीं मिला था, ठीक है। अब देखिए 20 इनिंग में 16 के एवरेज से रन किए हैं, 21 इनिंग में 15 विकेट निकाली हैं। यहाँ पे रिसेंट फॉर्म देखेंगे 11 रन, 3 विकेट, 1 विकेट, यहाँ पे 1 विकेट, 1 विकेट, ऐसा कुछ इनका 20 रन एंड 2 विकेट रिसेंट फॉर्म रहा है, ठीक है। कविशा एगोडागे, अब देखिए ये ओपनिंग किए थे लास्ट मैच में, हालांकि बॉलिंग उतना नहीं डाले थे बट ये बॉलिंग डाल सकती हैं। ये भी पार्ट टाइम डालती हैं, प्लस टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती हैं, ज़रूरत पड़ने पे नीचे आके हिटिंग भी करती हैं, ठीक है। जब इनको एक्सपेरिमेंट करना होता है तब इनको ये नीचे भी भेजते हैं कभी-कभी, बट फर्स्ट मैच में ये ओपनिंग किए थे एंड 50 प्लस भी किए थे, इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। अब देखिए चमनी सेने वीरत्ने जो भी है इनका नाम, रीसेंट फॉर्म बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन, both with bat and ball. ये मेरे ग्रैंड लीग के कल कैप्टन थे और मैंने काफ़ी अच्छा रैंक भी किया है, बट ये बॉलिंग से लास्ट मैच में चार विकेट निकाली थी, बैटिंग से उतना खास नहीं कर पाई थी, सिर्फ दस रन कर पाई थी, ठीक है। अब देखिए इनका बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी कंसिस्टेंट है both with bat and ball, इसलिए आज भी ग्रैंड लीग के सीवीसी ऑप्शन मैं इनको देने वाला हूँ, ठीक है। अब इनका playing eleven with batting order देख लेंगे जो कि लास्ट मैच में था। एशा ओझा के साथ के एगोडागे ओपनिंग करेंगे, टी सतीश इनके विकेट कीपर आएंगे नंबर तीन पे, सेनवीरत्ने आएंगे नंबर चार पे, सी मुगल टीम के कैप्टन आएंगे नंबर पाँच पे, फिर खुशी शर्मा, माहिका गौड़, एस कटे, धरनी धड़का एंड वी महेश, ऐसा कुछ इनका playing eleven with batting order होने वाला है। ओपनिंग बॉलर नंदा कुमार अगर खेलेंगे तो ये ओपनिंग करेंगे बॉलिंग सेक्शन में, बट ये तो नहीं खेले थे लास्ट मैच में। मुगल एंड गोखले यहाँ पे डेथ ओवर्स में केनी डालते हैं अगर खेलेंगे, इसीलिए मैंने लिखा है अगर एल केनी को मौका दिया जाता है तो डेथ ओवर्स में डालेंगे। खुशी शर्मा भी डेथ ओवर्स में डालते हैं और एस कोटे भी डेथ ओवर्स में डालते हैं। बेंच में L Kenny, Nanda Kumar and R Rajit आपको दिख जाएंगे। अच्छा दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं हांगकांग वुमेन टीम के बारे में। देखिए ये UAE women and Hong Kong women के बीच में ना आज तक तीन हेड टू हेड मैचेस खेले गए हैं और तीनों ही यूएई वुमेन जीत हासिल किए हैं। Hong Kong women tough fight दिए हैं कुछ मैचेस में बट जीत नहीं पाए हैं, तो ओवरऑल फेवरेट यूएई वुमेन ही होने वाली है। कल वाला मैच यूएई वुमेन ने ही जीता था, ठीक है। यहाँ पे नताशा माइल्स आपको दिख जाएंगे, टीम के मोस्ट प्रोबेबली सबसे बेहतरीन बैटर। लास्ट मैच में जीरो पे आउट हुई थी, बट देखिए यहाँ पे कितना कंसिस्टेंट ये बैट्स वुमेन है, forty, thirty four, twenty seven, sixteen, thirty seven not out, thirty four and forty four. Opening करेंगी या फिर नंबर तीन पे खेलेंगी। यास्मीन दसवनी इनके तरफ से विकेट कीपिंग करने वाली है, बट इस मैच में इनको रेस्ट देके किसी और बेंच से प्लेयर को लाया जा सकता है, ठीक है। बाकी मरीना लैम्पा उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। अब देखिए यंग चुंग इनके बैकअप विकेट कीपर है, इनको भी मौका दिया जा सकता है। बैटिंग करेंगे नंबर छः नंबर सात पे, उतने इंपॉर्टेंट है नहीं। शाहीन शहजाद ओपनिंग करती हैं, देखिए दस इनिंग में सिक्सटी सेवन रन्स किए हैं, एट पॉइंट थ्री सेवन के एवरेज से, रीसेंट फॉर्म eighteen two zero two seven. उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं, बट हाँ ओपनिंग करेंगी, कभी कभी बीस से पच्चीस रन भी आपको बना के दे सकती हैं अगर टिक गई तो बाई चांस, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में आएंगे, मरियम बेबी आपको दिख जाएंगे, नंबर आठ पे बैटिंग करेंगी एंड बॉलिंग लगभग ठीक ठाक कर लेती हैं, तीन से चार ओवर। यहाँ पे छः इनिंग में दो विकेट निकाली हैं। बेटी चैन इनके तरफ से one of the important bowlers, right arm off break, bats at number seven mostly, बीस इनिंग में चौबीस विकेट निकाल चुकी हैं, ठीक है, और नौ इनिंग में थर्टी एट रन्स भी किए हैं।
Tommy Chu right hand batter, right arm medium, ignorable है, मतलब उतने इंपॉर्टेंट है नहीं। इकरा सहर कंसिस्टेंट विकेट टेकर है, अगर इनको 3 से 4 ओवर मिल गया तो 1 से 2 विकेट ये भी आपको आराम से निकाल के दे सकती हैं। बट दिक्कत ये है कि सिर्फ कैप्टन ही जानती हैं एंड कैप्टन he decide करती हैं कि किसको कितना ओवर मिलने वाला है, ठीक है। बाकी अलीशन स्यू 11 मैच इनिंग में 5 विकेट, ठीक है। मारिको हिल इनके तरफ से one of the important batters plus part time bowler आप कह सकते हैं, क्योंकि बैटिंग से ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। 55 रन्स 1 wicket, 36, 24, 42, 63, 29 runs and 3 wicket, यहाँ पे 56। मतलब बैटिंग से काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन देती हैं एंड इनिंग को बिल्ड करती हैं, प्लस पार्ट टाइम बॉलिंग भी करती हैं, ठीक है। कैरी चैन, ये दोनों ही ना इनके बैटिंग के बेस्ट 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 ऑप्शन है। एंड जो फर्स्ट नाम मैंने बोला था नताशा माइल्स, ये तीनों Natasha Miles, Mariko Hill and Carrie Chan. Mariko Hill and Carrie Chan तो बॉलिंग भी करते हैं, कैरी चैन टीम के कैप्टन हैं तो बॉलिंग तो करेंगी ही। अब देखो Mariko Hill part time bowling डालती हैं but Carrie Chan batting plus bowling दोनों से कंट्रीब्यूशन देती हैं। 20 इनिंग में 30 विकेट निकाल चुकी हैं, इसको देख के आप आराम से अंदाज़ा लगा सकते हो। प्लस रिसेंट फॉर्म भी देख लोगे, 3 विकेट, 1 विकेट, 2 विकेट, प्लस बैटिंग से भी रन्स है, तो काफ़ी अच्छा सीवीसी ऑप्शन आप कह सकती हैं, ठीक है। Ruchita Venkatesh right arm off break, 18 inning में 8 विकेट, उतने कंसिस्टेंट है नहीं, मैं ज़्यादा फोकस करने को नहीं बोलूँगा। हाँ, ग्रैंड लीग के 1-2 टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। Playing 11 with batting order के बारे में बात करेंगे। एस शहजाद के साथ मारिको हिल ओपनिंग किए थे लास्ट मैच में, नताशा माइल्स आई थी नंबर 3 पे, कैरी चैन टीम के कैप्टन आई थी नंबर 4 पे, फिर ई लाई, यशमिन देशवानी, एम बी बी प्लम्पॉग, वेंकटेश, बेटी चैन। अब मैं तब से आपको बोल रहा हूँ, एक मैच ऑलरेडी खेला जा चुका है जो कि कल खेला गया था, बट वहाँ पे कैसा क्या हुआ था वो भी आपको जानना इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे हांगकांग वुमेन ने टॉस जीत के बैटिंग फर्स्ट करने का डिसीजन लिया था, जहाँ पे उन्होंने 118 फॉर 6 किया, जो कि यूएई वुमेन काफ़ी कंफर्टेबली चेस डाउन कर दिए थे और 7 विकेट से मैच को जीत गए थे। हांगकांग वुमेन टीम की तरफ से एस शहजाद ओपनिंग किए थे 4 run, Mariko Hill 34 run plus सिर्फ एक ही ओवर करने को मिला था। नताशा माइल्स फर्स्ट बॉल पे ही 0 रन बना पे आउट हो गए थे, बट इंपॉर्टेंट होंगी। कैरी चैन टीम के कैप्टन 45 रन प्लस 4 ओवर बॉलिंग 1 विकेट, ठीक है। यहाँ पे यशमिन देशवानी 4 रन, एम बीबी को 1 ओवर मिला था। लैम्पॉक 3 ओवर किए थे लास्ट मैच में, बट इनका कुछ श्योरिटी है नहीं, इस मैच में 1 ओवर भी मिल सकता है इनको, 2 ओवर भी मिल सकता है और 4 ओवर भी मिल सकता है, ठीक है। वेंकटेश 2 ओवर किए थे विकेटलेस, बेटी चैन 1 विकेट और इकरा सहर को 1 ओवर मिला था। अगर इनको 3 से 4 ओवर मिल गया खतरनाक हो सकती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे यूएई वुमेन जब चेस करने आई, ई ओझा इंपॉर्टेंट होंगी, लास्ट मैच में बॉलिंग भी नहीं मिला, बट ये 2 से 3 ओवर डाल लेती हैं कभी कभी, ठीक है। और ये 4 मैच का सीरीज़ है, 4 या 5 मैं एग्जैक्टली भूल गया हूँ अभी, ठीक है। अगर ये 4 या 5 मैच का सीरीज़ है तो इनको किसी मैच में 2 से 3 ओवर या फिर 1 से 2 मैच में 2 से 3 ओवर करने का मौका ज़रूर मिलेगा, तब ये इंपॉर्टेंट होंगी। अगर ये बैटिंग से भी 20 से 30 रन या फिर 40 रन बना जाती हैं, जो कि आराम से बना सकती हैं, प्लस एक आधा विकेट भी निकाल जाती हैं, ग्रैंड लीग के सीवीसी ऑप्शन हो जाएंगी तब, ठीक है।
ईगो डागे ये भी बॉलिंग कर सकते हैं बट लास्ट मैच में मौका नहीं मिला। टी सतीश 32 किए थे प्लस विकेट कीपिंग। सनवीरत ने 10 रन और 4 विकेट निकाल के गई थी, middle overs plus death overs में डाली थी। सी मुगल 3 ओवर किए थे विकेटलेस प्लस 2 रन एंड not out. अगर बैटिंग फर्स्ट होता है ना सी मुगल का तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, मतलब यूएई वुमेन टीम का, ठीक है। खुशी शर्मा को एक ही ओवर मिला था, अगर 4 ओवर मिल गई तो 2 से 3 विकेट आराम से आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। देखिए हर मैच में ना इस जैसे जो टीम है ना, जो कि थोड़ा सा लोअर क्वालिटी का है, वो हर एक प्लेयर्स को मौका देते हैं। अब उनको भी पता है खुशी शर्मा हमारे बेस्ट बॉलर हैं, तो शायद फर्स्ट मैच में इसीलिए ज़्यादा इन्होंने मौका नहीं दिया उनको। बट ऐसा नहीं होगा कि हर मैच में जितने मैचेस में खुशी शर्मा खेलेंगे सिर्फ एक ही ओवर करेंगी। ये इनके बेस्ट बॉलर हैं तो मौका इनको तो ज़रूर से मिलेगा 3 से 4 ओवर करने का। जिस मैच में इनको 3 से 4 ओवर करने का मौका मिल गया उस मैच में 2 से 3 विकेट तो ज़रूर से लेके जाएंगी, ठीक है। बाकी इस कोटे को 3 ओवर मिला था, विकेटलेस गई थी, ये भी ठीक ठाक विकेट निकाल ही लेती हैं। माहिका गौड़ को 4 ओवर मिला था, अगेन मौका दिया गया था बट ये कुछ खास नहीं कर पाई। धरनीधर का 2 विकेट निकाल के गई थी, एक ही ओवर में मिला था, और वी महेश विकेटलेस गई थी, ठीक है। दोस्तों अगर आप मेरे ही तरह कुछ अलग करने में बिलीव रखते हैं तो आप Real11 में आके इस बार आईपीएल का मज़ा उठा सकते हैं, क्योंकि अगर आप ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छा करते हैं ना तो आपको फर्स्ट प्राइज़ थर्ड कार्ड मिलने वाले हैं, जिसका छवि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, ग्रैंड लीग में यहाँ पे कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा कम है। 6 टीम से ज्वाइन करेंगे, सेवेंथ एंट्री आपको लगभग फ्री मिल जाएगा कंप्लीट। प्लस ग्रैंड लीग में बोनस भी यूज़ होता है जो कि ज़्यादातर एप्लीकेशन पे नहीं होता है। प्लस यहाँ पे बहुत सारे ग्रैंड लीग आपको देखने को मिल जाएंगे, मेगा कॉन्टेस्ट में भी यहाँ पे डिस्काउंट चल रहे हैं दोस्त। प्लस थोड़ा सा नीचे आएंगे ना, आपको मैं और एक चीज़ दिखाता हूँ। यहाँ पे गौतम गंभीर जी को अगर आप बीट करते हैं तो 3 टाइम कैश, मतलब 10 रुपये से ज्वाइन करेंगे 30 रुपये लेके जाएंगे। अगर आप लो इन्वेस्टर हैं तो भी यहाँ पे खेल सकते हैं, अगर आप हाई इन्वेस्टर हैं तो भी आपका काफ़ी ज़्यादा पैसा बचने वाला है। अब पूछिए क्यों? क्योंकि विनर टेक्स ऑल। अगर आप कॉन्टेस्ट किसी दूसरे एप्लीकेशन में खेलते हैं जहाँ पे 10,000 का पे आउट है, वहाँ पे आपको 2999 रुपीज़ देना पड़ेगा, बट यहाँ पे आपको लगभग 200 से 250 रुपये के बचत में आप सेम कॉन्टेस्ट को लो कंपटीशन में खेल सकते हैं, जहां पे आपका जीतने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक से जाके Real11 को ज़रूर से डाउनलोड कीजिए एंड डिपॉजिट करके खेलना शुरू कर दीजिए। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आपको दिखेगा टी सतीश नंबर 3 पे बैटिंग प्लस विकेट कीपिंग। ये शहजाद ओपनिंग तो कर रहे हैं बट ये विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं, इसलिए एक्स्ट्रा स्टंपिंग एंड कैचेस का पॉइंट्स हमें टी सतीश से मिल जाएगा। अगर आपको और भी ज़्यादा रिस्क लेना है तो वाई देशवानी को आप ट्राई कर सकते हैं, जो कि नंबर 5 नंबर छः पे बैटिंग करेंगी प्लस विकेट कीपिंग करेंगी। पी जैन इनके तरफ से बहुत ज़्यादा नीचे बैटिंग करेंगी तो मैं उतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करूंगा। वैसे भी यूएई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, शायद उतना तक बैटिंग आए ही ना, ठीक है। बाकी बैटिंग सेक्शन में यहाँ पे एगोडागे आपको दिखेंगे, के एगोडागे, जिनका मिडिल नेम है नायन कक्कर या समथिंग। 66 पॉइंट्स दिए थे लास्ट मैच में, इंपॉर्टेंट होंगे, ज़रूरत पड़ने पे ये बॉलिंग भी डाल सकती हैं। यहाँ पे आ, थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, ई ओझा आपको दिखेंगे, ओपनिंग करेंगे यूएई वुमेन टीम के तरफ से, ये दोनों इंपॉर्टेंट होंगे, दोनों ही बॉलिंग कर सकते हैं पार्ट टाइम, ठीक है। एन माइल्स मैंने पहले ही बोला है, हांगकांग वुमेन टीम का वन ऑफ the strong तीन बैटर्स में से एक, इसीलिए हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते। और ज़्यादा रिस्क लेना है लैम्पॉक को ट्राई कीजिए। लास्ट मैच में तीन ओवर डाली थी, अगर एक विकेट निकाल गई तो 25 से 30 पॉइंट आपको दे सकती है, ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा। नीचे एल केनी, देखिए दो परसेंट का सिलेक्शन है दोस्त, जिस दिन खेलेंगी आपको ट्राई करना ही है, ठीक है। बाकी और कोई खास प्लेयर है नहीं फिलहाल, ये तीनों ही मेरे फेवरेट तीन पिक्स होने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में चलेंगे, M Hill batting plus bowling number तीन पे बैटिंग करने आ जाएंगी या फिर ओपनिंग करेंगी। के चैन टीम के विकेट कीपर है, लास्ट मैच में 45 रन और एक विकेट। सनविरत ने लास्ट मैच में चार विकेट प्लस 10 रन, ज़रूरत पड़ने पे ये बैटिंग से 40 से 50 भी बना सकती हैं, इसलिए बहुत वाइटल एंड इंपॉर्टेंट ऑप्शन है as captain vice captain. C Mughal team के कैप्टन हैं, इसलिए हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले हैं, बैटिंग भी करेंगी नंबर चार से पाँच तक, प्लस ये अपने कोटे का फुल ओवर्स भी डाल सकती हैं, ठीक है। लास्ट मैच को देख के धरनीधर का 72 पॉइंट्स दिए हैं, मानता हूँ तीन ओवर किए थे, एक ही ओवर में उनको दो विकेट मिल गया था, इसीलिए इतना ज़्यादा पॉइंट्स है, बट ये बैटिंग से उतना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं देंगी और इनका ओवर्स का भी कंफर्म नहीं है। इस मैच में शायद इनको एक से दो ओवर ही मिले, ठीक है। इसीलिए मैं एक टीम के कैप्टन के साथ ही जाना पसंद करूँगा, जो कि है सी मुगल, जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देंगी। यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में आएंगे, बेटी चैन हमारे लिए फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑप्शन होने वाली है 94% सिलेक्शन के साथ। We Mahesh leg break bowler है, बट कंसिस्टेंसी नहीं है विकेट में, लास्ट मैच में भी विकेटलेस गए थे, इंपॉर्टेंट उतना ज़्यादा नहीं है, बट हाँ as a leg break bowler आप ट्राई कर सकती हैं। खुशी शर्मा देखिए 51% सिलेक्शन, मतलब आधा जनता इनको ऑलरेडी छोड़ चुके हैं, आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। लास्ट मैच में एक ओवर मिला, इस मैच में शायद तीन से चार ओवर मिले, और अगर ऐसा होता है ये बहुत ज़्यादा वाइटल पिक हो जाएंगी। नीचे आएंगे आपको दिखेगा आई सहर, इनको भी अगर ओवर ज़्यादा मिले ये काफ़ी अच्छे विकेट्स निकाल सकते हैं। लास्ट मैच में इनको भी एक ही ओवर मिला था। एम बी बी लास्ट मैच में तीन ओवर किए थे, एक विकेट निकाले थे, इसलिए इंपॉर्टेंट होंगी। एस कोटे आपके लिए डिफरेंशियल हो सकती है, लास्ट मैच में ये भी तीन ओवर किए थे। दोस्तों फिलहाल मेरा स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बन रहा है। यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करेंगे तो ऑब्वियसली कैप्टन मेरे होने वाले हैं सनबी रत्न, जो कि बहुत ही बढ़िया बॉलिंग किए थे और लास्ट मैच में नंबर तीन से चार तक बैटिंग भी करने आ गए थे। वाइस कैप्टन मैं केटी चैन को दूंगा, यहाँ पे आप रिवर्स कर सकते हैं, वाइस कैप्टन के चैन को देके सॉरी कैप्टन के चैन को करके वाइस कैप्टन ऑफ सेनेविरत्न को कर सकते हैं। सी मुगल आपके लिए ग्रैंड लीग के पिक होने चाहिए, मतलब ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन। सीधा कैप्टन ट्राई कीजिएगा, टीम के कैप्टन हैं, बहुत ही अच्छे विकेट निकालते हैं, प्लस पंद्रह बीस रन का कंट्रीब्यूशन ये बैटिंग से दे सकते हैं। यहाँ पे ये दोनों भी बहुत ही अच्छा सीवीसी ऑप्शन होने वाली हैं और हो सकते हैं अगर इनसे बॉलिंग भी करवाया जाए तो, दोनों ही बॉलिंग करने में केपेबल हैं, ठीक है। यहाँ पे के शर्मा आपके लिए ग्रैंड लीग के कैप्टन ऑप्शन, सीधा अगर चार ओवर इनको मिलते हैं तीन विकेट तो आप इनसे पकड़ के चलो, ठीक है, ऑन एन एवरेज दो से तीन विकेट निकालती ही हैं, ठीक है। होपफुली वीडियो में मैं जो जो चीज़ आपको समझाना चाहता था आपको समझ में आ गया होगा। कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि अगर कोई दिक्कत हुआ तो, ठीक है। और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा।